स्लाम अलेकूं आपको एक बाद बताना क्या चाहता हूं यह किसी एको सिस्टम में अगर आप देखोगे जो ट्रॉपिक लेवलर्स में होते हैं हर किसी एको सिस्टम में जो ट्रॉपिक लेवलर्स होती है उस ट्रॉपिक लेवल में आर्गिनीजम्स में ऑन आप सबको पता है प्रेव एको सिस्टम चो कंटेन करना वार्या ट्रॉपिक लेवल तॉपिक लेवल है करना डिफरेंट काइन्डस आफ आर्गे लेवल नाजर्थ एक इस ecosystem माझ रिलेट आसन करें ग्रैफिकली बुछ वो दी मनाजर मैं तो एक इस ecosystem माझ ची वारिया ट्रॉपिक लेवलाज आसन मगर ट्रॉपिक लेवली माझ ची वारिया आरगेनेजम आसन ये मुख्तिलिफ आरगेनेजम अगर पारवाई connected छे मतलब अशल ट्रॉपिकाल लेवलो और जो अगर ये हैंस रिलेशनची वाल डिस्क्राइब करना graphically मतलब आशा कव ये represent करेंथ ये हैंस relationship और ये हैंस रिलेशनचीप आख वो इस represent करेंथ graphically and सघ्र ग्रैपिकल representation चा क्या सब्सक्राइब और प्राइब आप आर्गेश्म को रिपेजेंट कर रहे हो आप किस बिना पर उनको रिपेजेंट कर रहे हो ग्रैपिक लिए वह मैं आपको बताऊंगा तीन चीज़ों की वज़े से एक तो है on the basis of number दूसरा है उनका biomass biomass का मतब है उनका weight and the third one that is how much amount of energy is produced by each tropic level अपर फ्रापिक लेए उसके सीरावच हों achie थो यह ओडेखिस एको सिस्टम तर्सके सब्रेब कर रहे है इनकी रिपेजेंटेशन जो है वो रिपेजेंटेशन êtes और नेस्ट आप क्या है है in देश एब to represent the organisms belonging to tropic level belonging to each tropic level graphically graphically किस बिना पर हो नबस आप नमबर on the basis of biomass on the basis of energy and those graphic representations are commonly called as ecological parallels thus we can define it easily हर किसी ecosystem में बहुत सारी tropic levels होती है वो tropic levels एक दूस्तरी के साथ attach होते है associate होते है relate की जाती है graphically go each ecosystem containers प्रहतकरा ecosystem to contain contain several tropic levels which which can be which can be which are related to each other यम्चास्ण relate करें which are related to each other वो एक दूसरी के साथ relate होते हैं यह आपको दिमाद में रखना है एक ecosystem में बहुत सारी tropic levels होती है उन tropic levels को एक दूसरी के साथ relate किया जा सकता है and after relation यह tropic levels होकर इस रिपेसेंट करिया graphically and representation अब धोस्टोस ट्रोपिक ल्याओन इस ग्रेफेकली काना शूचि कोर्स और सक्याओक इस रीपेसेंट के रहे graphically इनको आप represent कर सकते हो कैसे graphically और उन graphic representations अगर आप देखोगे आप किसी चीज ता graph बनाते हो तो उसके लिए आप कोई criteria लेते हो यहाँ पे भी इस graph को बनाने के लिए हमें criteria की जुरत पढ़ती है criteria कितनी है तीन criteria है that is number biomass और simply energy that is associated with an organism यह किस ट्राफिक लेवली माझ ची आर्गेशम जासन मगर कोई त्याच आपक लेवली माझ ची आर्गेशम जासन मगर कोई त्या बल की ची तेम आन पोदाग वेड चु आपक लेवली माझ ची आर्गेशम जासन मगर तिम कजा energy सी कया है अच्छीजी परेशा हनु तेमां ठाहि zukने कर थाह डिंघ ईंट। इसं ट्यां आइगिजिए पाहि अच्छीinté माल कर रह == वे देखिनीन है क्व हिर्पेश्ंटेश्टिया शुम्तिर्ली मुन्तिनी थाहई right będzie क्वेश्चया है व तेन्म आओ नव् audio the graphic representation, graphic representation the graphic representation a of organisms organisms belonging to different species देखिए belonging to different species in each tropic level हर किसी tropic level में in each tropic level on the basis of किस बिना पे on the basis of number पहला है number उसके बाद है weight जिसको मैंने भी आपको बता है and energy and energy is called ecological pyramid उसी को हम कहते है ecological pyramid ते रहा को इस एजी लिए वे जिए वांसा ecological pyramid क्या वो अधाज ecological pyramid हासा चो एक कस पो ग्रा उस रिप्रेजेंट चीवन कारना एक इस ecosystem जिसके लबन जिसके लबन जिसके लबन जिसके मोलूं जिसके करिया कि अख ट्रॉपिक लेवल अगर organisms contain चीवन कारन तत्मस कुल के organisms है के नहीं जिसके नहीं तत्मस तिमन organism हुन वेट क्या चो and तिम आर्गनिसमस कुल जाए energy ची रिलिए जिसके करन आइम सिथ हसा चोग ग्राफ आख डेवलब गासन तत्ग ग्राफ शेष नावनन ecological pyramid वो simply the graphic representation of organisms on the basis of number, on the basis of mass on the basis of energy in each tropic level belonging to different species is commonly called as ecological pyramid अब ecological pyramid में base भी होती है और ecological pyramid में top भी होता है ecological pyramid में बेस ते आसन and ecological pyramid में ते ते आसन अगर तो यूशो ecological pyramid में यस base आफेड ecological pyramid छे represent करनी छे represent करनी represent फिर्स्ट ट्रॉपिक लेवल पहली ट्रॉपिक लेवल फिर्स्ट ट्रॉपिक लेवल और producers यह आपको दिमाद में रहना है हर किसी pyramid में जो बेस होती है वो represent कोन करता है वो करता है represent पहली ट्रॉपिक लेवल और producers इसी तरह से हर किसी pyramid में जो top होता है top जो होता है वो represent करता है simply जो आपको याद रखना है tertiary consumers tertiary consumers or top carnivores top carnivores यह यह इनही को आप कहते हो omnivores यह था होता है वो प्रियाथ को पहल जीकल पायरे मेंड़ास हमाज हबाश्ची B.E.S.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E बार मतला बार अथमाची बार शासन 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 बार याज, गो, in ecological pyramids, the length of each bar determines the stratum of diatropic level. In an ecological, I guess ecological pyramids, in an ecological pyramid, कामा, the length of each bar determines the stratum of diatropic level. हर किसी ecosystem में, हर किसी ecological pyramid में, language जो होती है बार की, the length of each bar determines the stratum of diatropic level. प्रेहत का कुई ecological pyramids में यस ती भारस लेंगत चे आसन सहसाची स्चाची ऋचे लेंगत चेटर्माइन करन से ट्रंगत रापिक लेवल, सच करन प्रेहत करन से ्चाची आसन सहसाची नेगत जाएपार, मतलब गार्श में था मांगत अगर बारस लेंगत जाटी, लेकिन आपको देखना है यह जो बार लेंग थे यह तो डिनोट करता है एक्टोली नंबर आप यही तो डिनोट करता है से ट्रंग था ट्रॉपिक लेवल नौ इकाल्जिकल पायरेमिडस के तीन टाइपस है एक है पायरेमिडस पायरेमिडस है पहला इकाल्जिकल पायरेमिडस जो है देखे पायरेमिडस पायरेमिड आप नंबर क्या होगता है पायरेमिडस नंबर का मतलब है simply आप organisms को graphically represent करते हो लेकिन वही organisms जो एक ही tropic level में होते हैं और वो बिलांग कर सकते हैं एक ही species को या different species को लेकिन जब आप उनका number लेते हो तो उस number को जब आप relate कर सकते हो किसी और tropic level के साथ वहाँ पे उनका जो graph बन जाता है that is simply called as pyramid of number वो तेलवन वो as pyramid of number वो simply the graphic representation of organisms in an ecosystem belonging to different species in each tropic level represent us simply the pyramid of number वो simply कुईत्या इंडिजवन जच्छ दा विश्व डिपिशन क्या निया रे the graphical इने रुकत लिप्टि पाने का रहे हो तो फिगरें the graphical representation of organisms चलिए मैं मानता हो organisms the graphic representation of organisms the graphical representation of total number of organisms total number are organisms belonging to different species in each traffic level is called pyramid of number here you can see this is a total number of organisms तोर्टल नंपराफ अर्गनिस्म गो तैमा दो अगते ग्राफ चू बनावने किसी एको सिस्टम मस्ट मगर तोई चू उशन लेड़ सब्सक्राइब डिफरेंट काइंड साथ ट्रॉपिक लेड़ सब्सक्राइब तो इस पुछाओ यह इस निमों आख का था इस पुछाओ व अब गर्यंविवार्श्य नोगार्श जोंगा थे यह नंघ को बिखेते भीवास्य इस ट्रॉपिक लिख अगर तो इस पान अगी तो इस विशन नंबर को उचू जआदे घ्राइबस मां शुन नंबर को अच्छा आप्पमाचाइब तू अध्चाए अध्म आख चैना तो यहां पर देखना है सबसे पहली बार आपके पास आएंगे वो इस पहले हमारे पास क्या आएगा हमारे पास तो सबसे पहले बेश आएगी बेश में क्या आएगे प्रेडूसर्स पहला अब उसके पाद प्रेडूसर्स ग्रास को कौन खाते हैं सब्सक्राइब होते हैं इस को आप कहते हैं अंदेख करते हैं है के बार करते हैं को से के थो पर इसके पाद है तर्शियर रिक आप नहीं उना ना वो पायामीड यहां पिरोफ पिरोफ पायमीड़ ए भाइ मद आप नमबर को ग्रास प्रांटरर्य को अई चेल शुम्प लिए पे रामेड़ आपक लेघ्पाप्ट ऑजादा अप्पाया्यमा अचिभापक लेवल्ट इन्ट ग्रांपर आपक लेवल भी यह ईऊंगो को लॉड करेंगा है थे किसी लीडिया वे सिर्दैेके दे कैरेंग की यह थे एल्ड़ से उन्हाओ है थैसले क्उप सिस्टी शिए याज लिए यह लुख लभ केंचे ऌसब ल२बेवार आप कांज़ नो obviously what you are going to get, you are going to get an upright pyramid, आपके पास आएगा upright, यह upright है, दुनिया में हर किसी ecosystem में pyramid of number upright होता है, किसी भी ecosystem में, except artificial ecosystem, मतलब जो ecosystem आप खुद बनाते हो, this is pyramid of number, और अधर्मेर आप नंबर छो, आल्मोस्ट हर कोई ecosystem में upright, दोस्तरा है और वेट आपको वेट के हिसाब से लेना है देखिए तो अब आप अगर आप इसको डिफाइन करना चाहोगे तो आसान है simply it is the graphical representation of total weight of organisms belonging to different species in each tropic level of an ecosystem is called a pyramid of biomass who simply the graphical representation of the graphical representation of organisms on the basis of total weight the graphic representation of total weight total weight total weight of organisms belonging to each tropic belonging to each tropic level total weight of different organisms belonging to age tropic हाँ देखिए graphic representation किसकी है the graphic representation of total weight or total mass of organisms belonging to organisms of living organisms of different species belong to each tropic level belong to each tropic level and different species different species graphical representation किसकी है total weight total weight का मतलब है आप यह भी ले सकते हों dry weight भी ले सकते हों dry weight आप organisms belong to each tropic level and different species is called उसी को कहते है pyramida biomouse that's called pyramida biomouse that is called as pyramida biomouse that is called as pyramida biomouse go एक यिस ecosystem मसम अचाची आफनचा अवाईथा आथा साची different organisms आचाची different organisms आचान मगर रका organism हसाची बिलांकारन different species नचान आपार का organism आची बिलांकरन नचान आचाची organism मस्ट वेट अगर आच वेट असमाज इस ग्राफिक रेपेजेंटेशन प्रभवाइड का रहो ता चेश मना पैरमिड आप बायो मार्स अगर इसमें याँ एग्जांपल निमो लेड़ा सपोस इस निमोड टेरिस्ट्रियल एकोसिस्टम वे निमोड अक्वाइटिक एकोसिस्टम अगर हम देखेंगे टेरिस्ट्रियल एकोसिस्टम असमाज चेश प्रिडूसर असमाल की आप देखो प्लांट्स और ट्रीज का वजन बहुत ही ज्यादा होता है आप देखो वहाँ पे सारे प्लांट्स को इकठे करो और उनका वेट लेड़ो तो आपको नजर आएगा कि प्लांट्स का वेट सबसे ज्यादा है उसका मतलब है टेरिष्टियल इको सिस्टम में जो प्रिडूसर होते हैं उनका वेड़ सबसे ज्यादा होता है यह है प्रिडूसर अइमीड वाजन सबसे ज्यादा है और उसके बाद किनका वजन होता है consumer जो इनको खाते हैं वो कौन होते है वो primary his words अई में एक ही डियोड़हरी होते है उसके बाद प्रिडूसौर सबसे ज्यादा वाजन है। का वजन जो है वो ज्यादा है तो उसका मतलब है अगर आप यहां से बेसे यहां तरफ की तरफ जाओगे मास डिक्रीज हो रहा है तो इसी विए पैरेमिड आपके सामने अपराइट है तेकिन एक्वाइटिक एको सिस्टम में अगर हम देखेंगे तो यह इनवोल्टिड है ए ईक्वाइटिक एको नेवेंगे ट्रीट आइञ्म उसमंवें जन्दि कुछास में सब्सक्राइश है अओ छेलि धिखेंडरी करें नीमटन एक्वाइटिक एको सिस्टम नेप्रृइटों नहीं ट्व हम द emanet था प्रफ Two ओंटतिक झाओश्श्ण यहिंसां कर यह दोडिए साथ अजरण राजन वार्याह Sesame you go producer मिन इते producer decibel producers सिं बाजन SE अन प्रोर्डीसरोग लगर श्र्विसँ पाजन श्रूर्ण वार्यासतो क्या असे और यार्ण लगर श्रूर्ण वार्याह सिं आप ने वीक्स कंदे न Coach ARE एक तिमान लारिश फिशन बुद बाजन छो आसन वारिया कम दैन लाइट वेल यह शाक जिनको आप कोमने वह असमान को आप देखिए यह है आपके सामने प्रेडियूसर जिनको आप कहते हो फाइटो प्लांक नंस जिसा जिम्गे फाइटो प्लांक नंस बादन चुकां उसके बाद है आप यह मांगो यहां पे सुमाल फिशुजिश जिसमें आपके समने वेल आती है तो आप देखो यह हैं पे सीदे जाके यह नवोड़िवटिडcost बन गये है क्योंकि यहां पे प्लांक नंस का वजन जो है वो प्हुला है देंर दीस उनका वजन जो इन से कम ह उनका बसन जो है इनसे का में वो सबसे ज्यादे इनका बजन है यह तो कार्णियों वोरस है यह चार्णियों वोरस है बाद लास्ट वाला इसका जो है इस पारमिड आफ एनरजी को सिंपली ग्रैफिक रिप्रेजिंटेशन और टोटल अमोर्ट आफ एनरजी प्रोडूसर्ड बाइनरजी वो तो हमेशा अपराइट ही रहेगा क्योंकि दुनिया में एनरजी कौन प्रोडूस करते हैं प्रोडू एक रहेगा को पिरेमिड कोचा आमोर्ट आफ एनरजी के ऐक्यूमिलेट आमोर्ट आफ एनरजी के एक्यूमिलेट भाइ एस्पेजिस बिलाउड टोट किडिक यसा वाल्ट आफ एनरजी तोह क्योंत् λन पंडूसर्ट प्रियमेश वत यहां जो तोब कोड आफ सथा जो सि रमो浜 on utility कि व्यकिन उनल्ट कर आइपसितिकों इसाइप Τ्राहप इपनीच करन परstood उनल्ट परेपल पर अपन पाज्य व्यूंबर्ज़ पिर्षों पयर आमधन अपन परेमुडल्द को शुयam it is the graphical representation of graphical representation of it is the graphical representation of organisms it is the graphical representation of energy accumulated energy accumulated it is the graphical representation of amount of energy total amount it is the graphical representation of total amount total amount it is the graphical representation of total amount of energy graphical representation of total amount of energy grammatical representation of total amount of energy accumulated by organisms belonging to डिफ्रेंट सुपीशिस एंड इच ट्रॉपिक लेवल सिंपली ग्रैफिक रिपेज़िस देखें कितनी अमोड़ा पेनरजी आर्गेनिजमस एक्युमिलेट करते हैं हर किसी ट्रॉपिक लेवल में उसको कहते हैं पायरमेड आप एनरजी सिंपली ग्रैफ क्या बाइनि मतलग एक इस एको सिस्टम असमाज इंड आर्गेनिजमस एनर्जी टेखें करन साथ आर्गेनेजमस एनर्जी सिंपली नाव वनन एकोलेजिकल पायरमिड आफ इनर्जी सिंपली आफ आखको याद रखना है ग्रैफिक रपेजेशन है आर्गेनिजमस की on the basis आख तोटल आउड अ आप खुदी देखिए हर किसी एको सिस्टम में आपराइटी होना चाहिए क्योंकि सबसे ज्यादा अमोड़ा फैनर्जी एक्युमिलेट है प्रिडूसर्स ही करते हैं इसलिए जाओन सारी खुद ज्यादा अमोड़ा फैनर्जी एको सिस्टम इस एको सिस्टम मस्त अपराइट आशन इस आलवेज अपराइट यह हमेशा अपराइट होता है आलवेज अपराइट विकास बिकास प्रिडूसर्स अपराइब टोकिम अपराइट यह लारेश आमोड़ा अपराइट अमोड़ाइट विच सशबर डिक्रीज़ गसंद विच डिक्रीज़ अ सक्सेसिलिए एट आई यह ज़ब पैरमिड़ा का एनर्जी जो है यह हमेशा अपराइट होता है अपराइट पैरमिड होता है क्योंकि प्रिड्यूसर दुनिया में सबसे ज़्यादा एनर्जी प्रिड्यूस करने वाले आर्गिनिसम्स है किसी भी इको सिस्टम में और वही अमोट अफ एनर्जी भाकी आर्गिनिसम्स प्रिड्यूस करते हैं लेकिन वो कम प्रोडूस करते हैं सबसे ज्याद तो प्रोडूसर करते हैं वो थान्यवद भी अप्राइट इको अप्राइट एकाल्जिकल पाहिए आप यह मालों प्रोडूसर्स क्लास में आदत है ऐसे ही वो कौने में लिखने की आपको तो याद ही होगा इसलिए यहां पर तो आप दो रही है यह है प्रेडियोसर्स आप यह प्रेडियोसर्स सबसे ज़्यादा एनरजी प्रेडियोस करने वारे हर्पी वारस कार्णिवोरस और ओम्नुवोरस तो यह प्रेडियोसर्स की बात करो तो हर किसी एको सिस्टम में पारेमिड आप एनरजी जो होता है वो अप्राइट होता है इस आल अब आप इकॉल्जिकल पारेमिड़स